Dear students, अस्सलाम वालेकुम, welcome to another tutorial. आज की वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे कि Assertive sentences के जो प्रैक्टिस क्वेश्चंस होंगे, Direct speech में जो गिवन sentences होंगे, हम इनको कैसे indirect speech के अंदर कन्वर्ट करेंगे। ये प्रीवियस वीडियो के अंदर हम देख चुके हैं कि कैसे Assertive sentences के जो फ़िक्रे होते हैं हम उनको indirect speech में कन्वर्ट करते हैं। हमने वहाँ पे इनके बेसिक रूल्स को डिटेल से स्टडी किया था। आज की वीडियो के अंदर हम चंद एक एग्जाम्पल्स हैं हम उनको स्टडी करेंगे और देखेंगे कैसे हम इन फ़िक्रों को Direct से indirect speech के अंदर कन्वर्ट करेंगे। तो चलते हैं हम अपनी वीडियो की जानिब। सबसे पहले आप देख सकते हैं हमारे पास जो फ़िक्रा गिवन है वो है she said I like clouds in the sky. आप लोगों ने रूल में पढ़ा ही हुआ है कि अगर फ़िक्रे के अंदर अकेला सेड इस तरह से आ जाए तो इसको चेंज नहीं किया जाता है, इसको वैसे सेड की शक्ल में ही नीचे लिख दिया जाता है। उसके बाद जो इन्वर्टेड कॉमास होते हैं इनको ख़त्म करने के लिए Assertive sentences में हम डैट का इस्तेमाल करते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं जो आई है हमारे पास ये फर्स्ट पर्सन है और फर्स्ट पर्सन को हम चेंज करते होते हैं रिपोर्टिंग स्पीच के सब्जेक्ट के साथ, तो हम वहाँ पे आई की जगह फिर हम लगा देंगे शी। अब चूँकि ये वाला जो पूरा फ़िक्रा है ये प्रेजेंट इंडेफिनिट का है, तो रूल के अकॉर्डिंग जो प्रेजेंट इंडेफिनिट का फ़िक्रा होता है हम इसको चेंज कर देते होते हैं पास्ट इंडेफिनिट के साथ। तो हम ये जो प्रेजेंट इंडेफिनिट का फ़िक्रा है हम इसको चेंज कर देंगे with respect to past indefinite. ठीक है, तो वहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे चूँकि लाइक फर्स्ट फॉर्म यूज़ हुई थी तो हम इसको चेंज कर देंगे सेकंड फॉर्म लाइक्ड के साथ और बाकी फ़िक्रा हम ऐसे ही बना देंगे। उसके बाद सेकंड सेंटेंस है, फ़िक्रा है he said I am unwell. तो सिंपली यहाँ पे भी अकेला सेड ही यूज़ हुआ है, हम इसको सेड ही रहने देंगे। इन्वर्टेड कॉमास को ख़त्म करने के लिए वहाँ पे हम डेट लगा देंगे। आई चूँकि हमारे पास फर्स्ट पर्सन है, हम इसको रिप्लेस कर देंगे ही के साथ, वहाँ पे लगा दिया हमने ही। ये सिंपल इज आर एम वाला सेंटेंस है, हम इसको सिंपल पास्ट वाज वार के अंदर कन्वर्ट कर देंगे। उसके बाद नेक्स्ट सेंटेंस है he said to her I live in this building. Simply हम सेड टू को चेंज कर देंगे टोल्ड के साथ। ये ऑब्जेक्ट हर को हम ऐसे लगा देंगे नीचे। इन्वर्टेड कॉमास को ख़त्म करने के लिए हम यहाँ पे डैट का इस्तेमाल करेंगे। आई चूँकि हमारे पास फर्स्ट पर्सन है, हम इसको रिप्लेस करेंगे ही के साथ, ठीक है, यानी कि सब्जेक्ट के साथ। तो यहाँ पे हमने आई की जगह फिर ही लगा दिया। अब ये वाला भी जो फ़िक्रा है ये प्रेजेंट इंडेफिनिट का है, हमने इसको पास्ट इंडेफिनिट में कन्वर्ट करने के लिए यहाँ पे सेकंड फॉर्म लगा दी। अब दिस को हम चेंजिंग वर्ड के अकॉर्डिंग दिस को चेंज कर देंगे डैट के साथ। नेक्स्ट सेंटेंस है they said our teacher is on leave. तो सिंपली सेड को हमने सेड ही रहने दिया, इन्वर्टेड कॉमर्स के लिए हमने डैट लगा दिया। आवर टीचर है, आवर हमारे पास पोजेसिव केस है फर्स्ट पर्सन का, तो हम इसका जो सब्जेक्ट का जो पोजेसिव केस है दे का पोजेसिव केस देयर वो लगा देंगे, their teacher. Simple is R M में हम इसको वाज वार में कन्वर्ट कर देंगे, their teacher was on leave. Next sentence है Arif and Asiya said to their mother we like mango.
We like mangoes. तो सिंपली हम क्या करेंगे, Arif and Asiya said to their mother, हम इसको सेड टू को चेंज कर देंगे टोल्ड के साथ। फिर इन्वर्टेड कॉमास को ख़त्म करने के लिए हमने डैट लगा दिया। वही है जी फर्स्ट पर्सन, फर्स्ट पर्सन को इनका जो सब्जेक्ट है आरिफ एंड आसिया, इनके प्लूरल फॉर्म से हमने चेंज कर देना है। तो जब ज़्यादा लड़के या लड़कियां आ जाएं तो उनके लिए जब हमने प्रोनाउन इस्तेमाल करना होता है वो हमारे पास होता है दे। तो इनका जो सब्जेक्ट है वो हमारे पास बन जाएगा दे, हम इसको दे से रिप्लेस कर देंगे। They liked mangoes, ये प्रेजेंट इंडेफिनिट है, हमने इसको पास्ट इंडेफिनिट में चेंज कर दिया। नेक्स्ट सेंटेंस है she said I am helping my mother in the kitchen. तो सिंपली सेड को हमने सेड ही रहने दिया, इन्वर्टेड कोमास को ख़त्म करने के लिए हमने डैट का इस्तेमाल कर दिया। आई हमारे पास है जी फर्स्ट पर्सन, हम इसको सब्जेक्ट यानी कि जो शी है उसके साथ हम यहाँ पे रिप्लेस कर देंगे। तो यहाँ पे हमने शी लगा दिया। ये प्रेजेंट कंटिन्यूस है, हम इसको चेंज कर देंगे पास्ट कंटिन्यूस में। शी के साथ हेल्पिंग और वाज लगता है, she was helping. माई हमारे पास पोजेसिव केस है फर्स्ट पर्सन का, तो हम शी का जो पोजेसिव केस है हर, हम उसको फिर माई की जगह पे वहाँ पे लगा देंगे। हर आगे मदर इन द किचन, बाकी फिक्र हमने वैसे ही लिख देना है। उसके बाद नेक्स्ट सेंटेंस है he said I am watering the plants in the garden. Said को हमने सेड ही रहने दिया, इन्वर्टेड कॉमास को ख़त्म करने के लिए डैट, ही को हमने सब्जेक्ट ही के साथ चेंज कर दिया, आई को सॉरी वहाँ पे ही लगा दिया। प्रेजेंट कंटिन्यूस से हम इसको पास्ट कंटिन्यूस में तब्दील कर देंगे। He was watering the plants in the garden. Next sentence Afshan said I am sewing mother's shirt. तो सिंपली अफशां सेड को हम ऐसे नीचे लिया, इन्वर्टेड कॉमास के लिए डैट लगा दिया, आई को चेंज कर दिया हमने, अफशां फीमेल है, इसका जो प्रोनाउन होगा शी, हमने उसके साथ आई को चेंज कर दिया, तो वहाँ पे हमने लगा दिया शी। अब ये भी प्रेजेंट कंटिन्यूस है, हम इसको भी पास्ट कंटिन्यूस के अंदर तब्दील कर देंगे, स्विंग मदर्स शर्ट। नेक्स्ट है she said they are not doing their duty well. तो सिंपली हमने she said को she said ही रहने दिया, इन्वर्टेड कॉमास को ख़त्म करने के लिए डैट। अब दे चूंकि थर्ड पर्सन है तो थर्ड पर्सन नो चेंज, हम इसको वैसे नीचे उतार देंगे। ये भी प्रेजेंट कंटिन्यूस ही है, हम इसको पास्ट कंटिन्यूस के अंदर तब्दील कर देंगे। They were not doing their duty well, ठीक है, देयर भी थर्ड पर्सन का पॉजेसिव केस है, हम इसको भी चेंज नहीं करेंगे। नेक्स्ट सेंटेंस है he said to me you are not running very fast. Simply हमने सेड टू को चेंज कर दिया टोल्ड के साथ, मी को ऐसे नीचे लगा रहने दिया, इन्वर्टेड कॉमास को ख़त्म करने के लिए डैट लगा दिया। You second person, second person को हम चेंज करते होते हैं रिपोर्टिंग स्पीच के ऑब्जेक्ट के साथ, तो मी का जो सब्जेक्टिव केस है आई, वो हमने यहाँ पे लगा दिया। अब ये भी प्रेजेंट कंटिन्यूस है तो आई के साथ हेल्पिंग वर्ब लगा was, I was not running, और बाकी वेरी फास्ट हम वैसे नीचे आ जाएगा फिक्र, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है they said we have done our duty. तो सिंपली आपने सेड को सेड ही रहने देना है, इन्वर्टेड कॉमास को ख़त्म करने के लिए हमने वहाँ पे डेट लगा दिया। वी है जी हमारे पास फर्स्ट पर्सन का, फर्स्ट पर्सन का सब्जेक्टिव केस, यानी कि वही आ गया फर्स्ट पर्सन, हम इसको चेंज कर देंगे दे के साथ, तो यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा दे। अब ये प्रेजेंट परफेक्ट है, हम इसको पास्ट परफेक्ट से चेंज कर देंगे। They had done आवर हमारे पास है जी पोजेसिव केस वी का यानी कि फर्स्ट पर्सन का, हम इसको जो सब्जेक्ट है दे इसके पोजेसिव केस देयर के साथ रिप्लेस कर देंगे। नेक्स्ट सेंटेंस है the teacher said to us you have not completed your drawing, you have not completed your drawing. तो सिंपली हमने सेड टू को चेंज कर देना है टोल्ड के साथ। The teacher told us, inverted commas को ख़त्म करने के लिए हमने यहाँ पे लगा दिया डैट, और यू चूँकि सेकंड पर्सन है तो इसको हम ऑब्जेक्ट के साथ रिप्लेस कर देंगे, तो यहाँ पे आ जाएगा वी। अस का सब्जेक्टिव केस क्या आ गया वी। अब ये प्रेजेंट परफेक्ट है, हम इसको पास्ट परफेक्ट से तब्दील कर देंगे। We had not completed, your है जी हमारे पास सेकंड पर्सन का पोजेसिव केस, तो हम इसका जो ऑब्जेक्ट है अस, इसका पोजेसिव केस यहाँ पे यूज़ कर देंगे our, our drawing. Next sentence है she said they have not eaten their meals. Simply हमने सेड को सेड ही रहने दिया, इन्वर्टेड कॉमर्स को ख़त्म करने के लिए हमने वहाँ पे डैट लगा दिया। उसके बाद थर्ड पर्सन है दे, ये चेंज नहीं होगा, हमने इसको ऐसे नीचे लिख दिया। ये वाला फिक्रा भी हमारे पास प्रेजेंट परफेक्ट है, हम इसको चेंज कर देंगे पास्ट परफेक्ट के साथ। They had not eaten their meals. Next sentence है the teacher said I have often told you not to play with fire. Simply हमने टीचर सेड को ऐसे नीचे उतार दिया। आई हमारे पास है जी फर्स्ट पर्सन, तो फर्स्ट पर्सन को हम चेंज करेंगे जी इसके सब्जेक्ट के साथ। अब यहाँ पे टीचर जो है वो चूँकि बात कर रहे होते हैं ज़्यादा बच्चों के साथ, तो यहाँ पे हम यहाँ पे मिस्टेकनली दे का इस्तेमाल हो गया है। आप यहाँ पे लगा सकते हैं जी ही भी लगा सकते हैं या शी भी, ठीक है, अपनी मर्ज़ी से आप कोई भी सब्जेक्ट यहाँ पे लगा सकते हैं। यहाँ पे चाहे आप ही लगा लें या फिर आप यहाँ पे शी लगा लें, ठीक है, इनमें से एक सब्जेक्ट आपके पास आ जाएगा। उसके बाद ये प्रेजेंट परफेक्ट का फिक्रा है, ये सारा हम इसको चेंज कर देंगे पास्ट परफेक्ट में। ही हैड ऑफन टोल्ड, आगे यू हमारे पास सेकंड पर्सन का है जी ऑब्जेक्टिव केस, तो हम इसको चेंज कर देंगे इसके ऑब्जेक्ट के साथ। अब चूँकि ऑब्जेक्ट यहाँ पे कोई भी नहीं है, हम यहाँ पे कोई अप्रोप्रिएट ऑब्जेक्ट बना लेंगे। The teacher said to us, क्योंकि टीचर ज़्यादा स्टूडेंट से मुखातिब है तो वहाँ पे सेड टू अस वहाँ पे लगा दिया, टीचर सेड टू मी, उसके अकॉर्डिंग आपने वहाँ पे सब्जेक्ट लगा देना है। अगर सेड टू अस है तो यहाँ पे हम अस लगा देंगे, अगर टीचर एक बच्चे से बात कर रहा है सेड टू मी, तो फिर वहाँ पे हम अस की जगह पे यहाँ पे मी लगा देंगे, ठीक है। उसके बाद not to play with fire, बाकी फिक्रा वैसे ही आ जाएगा नीचे। नेक्स्ट सेंटेंस है my mother my brother said to me you have missed the point completely. Simply हम सेड टू को चेंज कर देंगे टोल्ड के साथ, मी को वैसे लगने दिया, इन्वर्टेड कॉमर्स को ख़त्म करने के लिए हमने डैट लगा दिया। यू है second person, second person will be change with the object of reporting speech and then we put subjective case of me which is I. उसके बाद ये आप देख सकते हैं ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है, हमने इसको पास्ट परफेक्ट में तब्दील कर दिया। यू हैव मिस्ड, तो हमने सिंपली हैड मिस्ड के साथ इसको रिप्लेस कर दिया, मिस the point completely.
नेक्स्ट सेंटेंस है he said I complete my drawing half an hour ago तो सेड को हमने सेड ही रहने दिया इन्वर्टेड कॉमर्स को ख़त्म करने के लिए डेट लगा दिया। आई फ़र्स्ट पर्सन है, हम इसको सब्जेक्ट के साथ चेंज कर देंगे तो वहाँ पे आ जाएगा ही। अब ये फ़िक्रा जो है, ये मिस्टेकन यहाँ पे आ चुका है, ये वाला, ये एक्चुअली फ़िक्रा है हमारे पास उसका पास्ट इंडेफिनिट का, ठीक है? यहाँ पे कंप्लीटेड वर्ड आना था तो मिस्टेकनली ऐसे हो गया। तो वहाँ पे हमने फ़िक्रा क्लियर कर दिया जी completed I completed my drawing half an hour ago actually हमें ऐसे पता चला पास्ट का, क्योंकि फ़िक्रे के एंड पे ये एगो आ गया, ये पास्ट इंडेफिनिट के फ़िक्रों के एंड पे आता होता है। तो आपको पता है पास्ट इंडेफिनिट का जो फ़िक्रा होता है, हम उसको किसमें चेंज कर देते होते हैं? उसको हम चेंज कर देते होते हैं पास्ट परफेक्ट के अंदर, ठीक है? तो हम इस फ़िक्रे को चेंज कर देंगे पास्ट परफेक्ट में। सिंपली हम लगा देंगे he had completed उसके बाद है माई ये फ़र्स्ट पर्सन है, हम इसको चेंज कर देंगे ही के पोजेसिव केस से। पे आ जाएगा his my first person का पोजेसिव केस था ही का फ़र्स्ट पर्सन ही जो है सब्जेक्ट का जो पोजेसिव केस वो है हिज तो माई ड्राइंग को हमने रिप्लेस कर दिया his drawing से। Half an hour ago ago को हम चेंज कर देते होते हैं बिफोर के साथ। तो हमने वहाँ पे वो लगा दिया हाफ़ एन आवर बिफोर उसके बाद नेक्स्ट सेंटेंस है she said I did not go to school yesterday तो सिंपली सेड को सेड ही रहने दिया इन्वर्टेड कॉमर्स को ख़त्म करने के लिए डेट लगा दिया। ये फ़िक्रा जो है, ये प्रेजेंट पास्ट इंडेफिनिट का है, हम इसको पास्ट परफेक्ट के साथ रिप्लेस कर देंगे। I did not go to school yesterday तो सिंपली I first person है, हम इसको रिपोर्टिंग स्पीच के सब्जेक्ट she से रिप्लेस कर देंगे। She had not gone to school yesterday को हम चेंज कर देंगे द प्रीवियस डे के साथ। नेक्स्ट फिक्रा है he said she sang me a beautiful ghazal at the concert last night तो सेड को सेड ही रहने दिया इन्वर्टेड कॉमास को ख़त्म करने के लिए डेट लगा दिया। अब यहाँ पे है जी हमारे पास she third person no change हम इसको ऐसे नहीं लगा देंगे। ये हमारे पास फिक्रा है पास्ट इंडेफिनिट का, हम इसको पास्ट परफेक्ट से तब्दील कर देंगे। She had sung a beautiful ghazal at the concert ठीक है। फिक्रे में था द लास्ट नाइट और हमने द लास्ट नाइट को चेंज कर दिया द नाइट बिफोर के साथ। ओके उसके बाद नेक्स्ट सेंटेंस है she said he rang me up at twelve midnight तो सिंपली सेड को हमने सेड ही रहने दिया इन्वर्टेड कॉमास को ख़त्म करने के लिए that he third person no change इसको ऐसे लगा दिया। ये भी पास्ट इंडेफिनिट का, हम इसको भी पास्ट परफेक्ट में रिप्लेस कर देंगे। He had रंग ठीक है पास्ट परफेक्ट में हैड लगता होता है और थर्ड फॉर्म वर्ब लगती होती है। He had रंग आगे मी है जी, ये फ़र्स्ट पर्सन का ऑब्जेक्टिव केस है तो हम इसका जो सब्जेक्ट है शी इसका जो ऑब्जेक्टिव केस she का ऑब्जेक्टिव केस है जी हर हम इसको उसके साथ रिप्लेस कर देंगे तो वहाँ भी हम लगा देंगे हर अप ट्वेल्व मिड नाइट बाकी फिक्रा वैसे ही बना देंगे।
नेक्स्ट सेंटेंस है he said the boys didn't put me put up a good show last night. तो सेड को हमने सेड ही रहने दिया, इन्वर्टेड कॉमास के लिए डैट। द बॉयज़ भी थर्ड पर्सन में आते हैं, वो भी वैसे लगा दिया हमने। ये did not past indefinite है, हम इसको पास्ट परफेक्ट से रिप्लेस कर देंगे हैड नॉट, और ये third form put up a good show last night फिक्रा वहाँ पे लास्ट नाइट आया हुआ है, तो लास्ट नाइट को हम चेंज कर देंगे द नाइट बिफोर के साथ। उसके बाद नेक्स्ट सेंटेंस है she said I shall never do such a thing. तो she said को हमने सेड ही रहने दिया, इन्वर्टेड कॉमास को ख़त्म करने के लिए हमने डैट लगा दिया। आई चूँकि हमारे पास है फर्स्ट पर्सन, तो फर्स्ट पर्सन को चेंज करते होते हैं सब्जेक्ट यानी कि शी के साथ, तो हमने वहाँ पे शी लगा दिया। शी के साथ आपको पता ही है हेल्पिंग वर्ब विल लगती होती है, तो हमने विल के साथ फिर उसकी सेकंड फॉर्म वुड वहाँ पे लगा दी, और she would never do such a thing, बाकी फिक्र हमने वैसे ही रहने दिया। नेक्स्ट है Afshan said they will wait for us for one hour only. तो अफशान सेड को हमने ऐसे नीचे उतार लिया इन्वर्टेड कॉमास को ख़त्म करने के लिए that. They third person no change, हमने उसको वैसे लगा दिया। दे के साथ भी हेल्पिंग वर्ब विल लगता होता है, तो उसकी सेकंड फॉर्म हमने वुड लगा दिया वहाँ पे, दे वुड वेट फॉर। अब ये अस जो है ये हमारे पास है फर्स्ट पर्सन का ऑब्जेक्टिव केस, तो अफशान का जो ऑब्जेक्टिव केस, अफशान चूँकि एक लड़की है और अस हमारे पास है प्लूरल फॉर्म में, तो अफशान की जो प्लूरल फॉर्म मतलब कि जो दे है हमने उसको उसके साथ रिप्लेस करना है। अब वर्ड जो दे है ये सब्जेक्टिव केस है और वहाँ पे हमने लगाना है ऑब्जेक्टिव केस। तो दे का ऑब्जेक्टिव केस क्या होता है जी, दे का ऑब्जेक्टिव केस है देम, तो हम वहाँ पे फिर इसको देम के साथ रिप्लेस कर देंगे। तो यहाँ पे अस की जगह हमारे पास लगना है देम, सिंपली हम यहाँ पे लगा देंगे देम, ठीक है, sorry T H E M them लग गया, फॉर वन आवर ओनली, बाकी फिक्र हमने वैसे लगा देना है। उसके बाद नेक्स्ट सेंटेंस है they said we shall never make a promise we can not fulfil. Said को हमने सेड ही रहने दिया, इन्वर्टेड कॉमास को ख़त्म करने के लिए डैट। वी है फर्स्ट पर्सन, तो फर्स्ट पर्सन को हम चेंज करते हैं सब्जेक्ट के साथ, दे के साथ, दे से हमने इसको रिप्लेस कर दिया। दे के साथ भी हेल्पिंग वर्ब विल लगती है तो उसके सेकंड फॉर्म हमने वुड लगा दी। They would never make a promise, they आगे वर्ड है जी कैन यूज़ हुआ था, हमने कैन को रिप्लेस कर दिया कुड के साथ, they could not fulfil. Next sentence है he said I shall explain this to you only if you listen to me with patience. तो हम क्या करेंगे इसको चेंज, हमने सेड को सेड ही रहने दिया, यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमास को ख़त्म करने के लिए हमने डैट लगा दिया। आई फर्स्ट पर्सन है तो इसको रिपोर्टिंग स्पीच का जो सब्जेक्ट है ही, उसके साथ हम रिप्लेस कर देंगे। ही, ही के साथ भी हेल्पिंग वर्ब विल लगता है तो वहाँ पे फिर विल के सेकंड फॉर्म हमने वुड लगा दी। ही वुड एक्सप्लेन दिस को हमने चेंज कर दिया डैट के साथ। He would explain that to, अब यू हमारे पास है जी सेकंड पर्सन, सेकंड पर्सन को हम फर्जी ऑब्जेक्ट मी से रिप्लेस कर देंगे, तो यहाँ पे लगा दिया एक्सप्लेन डैट टू मी।
ओनली इफ़ फिर आ गया आगे हमारे पास you you second person subjective case है यहाँ पे। हम इसको चेंज कर देंगे वहाँ पे। फर्जी जो ऑब्जेक्ट हमने जो मी लगाया हुआ था उसके सब्जेक्ट के साथ। तो मी का सब्जेक्ट क्या है? आई इफ़ आई ये प्रेजेंट इंडेफिनिट है। हम इसको लिसन की सेकंड फॉर्म लिसन लगा देंगे। मी को भी फ़र्स्ट पर्सन जो है, ये फ़र्स्ट पर्सन है। हम इसको ही का जो ऑब्जेक्टिव केस उसके साथ रिप्लेस कर देंगे, यानी कि him if I listen to him with patience बाकी फिक्र हम वैसे ही लगा देंगे। नेक्स्ट फिक्र इसका लास्ट सेंटेंस है जी, उसके अंदर एक्सप्लेन है he said I hope you will not repeat this mistake simply हमने सेड को सेड ही रहने दिया इन्वर्टेड कॉमास को ख़त्म करने के लिए डेट लगा दिया। आई फ़र्स्ट पर्सन है, हमने इसको रिप्लेस कर देना है, जो रिपोर्टिंग स्पीच का सब्जेक्ट है ही उसके साथ। ही अब ये हिस्सा प्रेजेंट इंडेफिनिट में है तो हमने होप की सेकंड फॉर्म लगा दी तो पास्ट इंडेफिनिट बन गया ही होप्ड यू हमारे पास है जी सेकंड पर्सन हम इसको जो फर्जी हमारे पास सब्जेक्ट होगा मी उसके साथ रिप्लेस करेंगे। तो यू सब्जेक्टिव केस है तो मी का सब्जेक्टिव केस क्या होता है? आई आई के साथ आप लोगों को पता ही है हेल्पिंग वर्ब शेल लगता होता है तो वहाँ पे फिर शेल की सेकंड फॉर्म लगेगी, यानी कि यहाँ पे लगेगा शुड तो यहाँ पे वुड की जगह हम लगा देंगे शुड अब चूँकि ये नेगेटिव सेंटेंस था तो हम लोग आएँगे आई शुड नॉट उसके बाद रिपीट दिस को हम चेंज कर देंगे डैट के साथ। I should not repeat that mistake तो ये थी जी हमारी exercise इसकी assertive sentences की। इन्हीं फ़िक्रों में से आपको इंशाल्लाह बोर्ड में से क्वेश्चन आएँगे। इनके अंदर आपको कोई भी इशू हो, कोई भी क्वेश्चन हो आपके माइंड में तो आप इजीली कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।